ओम शांति। आज 16 जुलाई 2022 है और आज की साकार मुरली में हमने सुना कि निर्णय शक्ति के लिए कर्म और योग का बैलेंस बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ आज बाबा ने हमें चेकिंग करने के लिए भी कहा है कि हम कितना बाबा को फॉलो कर रहे हैं। तो बाबा के जीवन में कर्म और योग का बैलेंस, ये निर्णय शक्ति कितनी एक्यूरेट थी और कैसे हम इसको फॉलो कर सकते हैं, आइए जानते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। जैसे ब्रह्मा बाप ने जीवन के आरंभ से हर कार्य में तुरंत दान भी, तुरंत काम भी किया, ब्रह्मा बाप की निर्णय शक्ति सदा फास्ट रही। तो फॉलो ब्रह्मा बाप। जब फॉलो करना है तो क्यों, क्या, कैसे, यह व्यर्थ समाप्त हो जाता है। मन स्वच्छ, बुद्धि स्पष्ट होने से बाप समान डबल लाइट स्थिति सहज बन जाती है। तो आज बाबा ने हमें निर्णय करने का जो मूल आधार है वो बताया। निर्णय शक्ति हमारी तब तीव्र होती है जब हमारा मन स्वच्छ होता है और हमारी बुद्धि स्पष्ट होती है। मन स्वच्छ अर्थात उसके अंदर किसी भी प्रकार का नेगेटिव संकल्प, किसी की भी ग्लानि का, कोई कमज़ोरी का, कोई भय का, कोई शंका का ये संकल्प उसमें ना हो। जो करना है वो बिल्कुल क्लियर हो बुद्धि के अंदर, क्या करना है, कैसे करना है। इसीलिए बाबा ने हमारे सामने ब्रह्मा बाबा का जीवन रखा है जिसे हमें फॉलो करना है। इसलिए जो फॉलो करना है, जो देख करके सिर्फ कॉपी करना है, उसके अंदर और कोई बात सोचने की मार्जिन ही नहीं है। अगर हमें खुद से निर्णय लेना होता तो भले ही हमें बहुत सोचना पड़ता, लेकिन हर कर्म का बाबा ने अपने जीवन में हमें उदाहरण दिया। मिसाल के तौर पे आज बाबा ने कहा कि ब्रह्मा बाबा ने दान भी तुरंत किया और काम भी तुरंत किया। हर घड़ी जो भी करना है तुरंत किया, किसी भी बात को कल के लिए नहीं टाला। समर्पण बाबा ने किया, तुरंत किया। जो भी निर्णय बाबा ने लेना था वो अभी ही लेना है। तो इसी तरह से निर्णय शक्ति में बाबा ने समय नहीं लगाया, तुरंत निर्णय किया, क्योंकि बाबा की बुद्धि खुद शिव बाबा से बहुत स्पष्ट रीति से जुड़ी हुई थी। ये है हमारा योग का सब्जेक्ट। और योग के सब्जेक्ट से जो हमें टचिंग मिलती है, जो हमें शक्ति मिलती है, उस शक्ति को तुरंत इस्तेमाल करना, यह है हमारा कर्म का सब्जेक्ट।
जिस समय शक्ति मिल रही है उस समय यदि वो कर्म किया जाए तो वो सफल होता है। समय का भी बहुत महत्व है। तो ऐसे ही योग से कर्म का बैलेंस बनाते हुए अपने मन और बुद्धि को स्वच्छ और स्पष्ट रखते हुए हम अपनी निर्णय शक्ति को फॉलो फादर करते हुए बढ़ाते चलें। ओम शांति।